यह कहानी सैकड़ों वर्षों पूर्व घटित सत्य घटना पर आधारित है। बंधुवर, आपकी हमारी शिक्षा दीक्षा जिस रीति के माहौल में हो रही है, उसमें भूत प्रेत, जिन्न पिशाच की बातें विश्वसनीय नहीं मानी जाती। यह मानना बिल्कुल विचित्र सा लगता है, परंतु यह तो आप भी मानते होंगे कि लोगों की मृत्यु कभी-कभी एक्सीडेंट, डूबकर आग में जलने पर, ऊंचे स्थान से गिरकर हो जाती है, उसे आकस्मिक मृत्यु कहा जाता है तथा लोगों की कुछ इच्छाएं अधूरी रह जाती हैं। पुरानी किताबों में लिखा है कि कभी किसी विद्वान ब्राह्मण की अकाल मृत्यु हो जाती है, तब वह ब्रह्म राक्षस की श्रेणी में आ जाता है। किसी कुंवारे व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है तो वह जिन्न या भूत बन जाता है। स्त्रीलिंग भूतनी या चुड़ैल कही जाती है। इन सभी का कोई शरीर नहीं होता, परंतु वे किसी भी प्रकार का रूप धारण कर लेते हैं। जब तक उनकी आयु पूर्ण नहीं होती, ये पृथ्वी लोक में भटकते रहते हैं तथा बाद में कर्मानुसार स्वर्ग नर्क में चले जाते हैं। ऐसी ही यह कहानी एक ब्रह्म राक्षस की है। ये कहानी सत्य घटना का आधार लेकर लिखी गई है, जो मनोवैज्ञानिक आधार पर रचित है। यह कहानी शहर तथा गांव के जंगलों से आरंभ होती है। कहानी पात्र परिचय। एक भक्त जी काली देवी के भक्त हैं, जिनका नाम मुखराम भगत है, तथा दूसरा व्यक्ति पढ़ा लिखा विद्वान है, जो पुराने जमाने का तीन विषय में मिडिल पास शास्त्रीय वैद्य है। वह भक्त जी की बातों पर विश्वास नहीं करता, पर उनकी बात को परखना भी चाहता है। वह तीस पैंतीस वर्ष का युवा है। वह गांव में रहकर अपनी वैद्यशाला चलाता है, जो गरीबों को निःशुल्क दवाई देता है तथा गांव वाले उसे पंडित जी अथवा हकीम जी कहकर संबोधित करते हैं। गांव से एक मील की दूरी पर एक बारहमासी नाला बहता है। उसके पार कुछ खाली स्थान टापू टाइप है, जहां पर छोटे छोटे पेड़ों का झुरमुट है। उसके बाद एक छोटी नदी कल-कल करके बह रही है। नाले और नदी के बीच के स्थान को टापू नाम दिया गया है। उसी टापू पर शांत वातावरण में चांद श्रद चांदनी का रस घोल रहा था। सक्का पानी छिड़क रहा था, मानो किसी शादी की दावत या सभा का आयोजन होने जा रहा हो। शांत वातावरण था। नाले के किनारे एक झुरमुट के पीछे दो व्यक्ति, एक भक्त जी तथा दूसरे हकीम जी, शांत भाव से सभी दृश्य देख रहे थे। वहां खुले मैदान में एक चटाई बिछाई गई तथा उसके चारों ओर फाड़ फानूस लगाए गए तथा सभा का रूप दिया जाने लगा। द्वार बनाए गए और द्वारपाल तैनात हुए। सेनापति हाथ में तलवार लिए आया, साथ में कुछ सैनिक भी थे। सेनापति बैठा और सैनिकों की क्रमबद्ध पंक्ति लग गई। ऐसा मालूम होता था कि किसी विशेष उद्देश्य के लिए सभा होने वाली है। कुछ समय पश्चात सेवकों से घिरा अजीब सी पोशाक पहने एक आकृति आई तथा वह ऊपर चढ़कर तख्त पर बैठ गया। सिर पर चंद्र मुकुट था तथा गले में मणियों की माला थी। साथ में एक रूपसी सुंदरी थी, जिसके जूड़े में चंपा के गजरे सुशोभित थे।
कमर में चांदी के आभूषण थे, बाजुओं में बेलाव मोगरा के बाजूबंद, हाथ में स्वर्ण कंगन तथा पैरों में चांदी के आभूषण छम छम की मधुर ध्वनि गुंजार रहे थे। बहरहाल सभा की शोभा मन को भा रही थी। सामने नृत्य की अपने मधुर स्वर में ढोलक की थाप पर गाकर नृत्य कर रही थीं। वातावरण दिलकश व मनमोहक था। नृत्य के बाद मिष्ठान का वितरण हुआ। एक अधिकारी बोला, भाई उधर देखो, दाईं ओर झुरमुट में दो शांत स्वभाव के व्यक्ति बैठे हैं जो वर्तमान समाज के हैं, उन्हें भी मिष्ठान वितरण कराओ। दो कर्मचारी गए, पलास के दोने में मिष्ठान रख आए, परंतु दोनों व्यक्तियों ने मिष्ठान के धोने तो ले लिए, परंतु खाए नहीं। कुछ समय पश्चात एक अनोखी सभा जुड़ी। सभी जन अपने अपने नाम स्थान का विवरण देते गए और बैठते गए। अंत में एक उच्च अधिकारी खड़ी आवाज में बोला, वजीर आजम, सभी जन दिखलाई दे रहे हैं, लेकिन पूर्व का सिपह सालार कहीं दिखलाई नहीं दे रहा है, जिसका नाम दो दो है। एक मुख्य अधिकारी बोला, हुजूर वह तो इश्क में मशहूर होकर कालियावाली के जंगल में नवयौवना सुंदरी को बाहों में लिए इश्क फरमा रहा होगा। मैंने उसे सूचना दी थी तो वह बोला, चंचल तुम चलो, मैं भी सभा में बस पहुंच ही रहा हूं, परंतु नहीं आया हुजूरा, मैं क्या करूं। ऐसा कहकर चंचल बैठ गया। वह नहीं आया, उसने हुक्म अदली की है, उसने गुनाह किया है। हुक्म होता है, चार सैनिक जाइए और उसे बांध कर ले आए। सेनापति बोला, जनावे आला, वह बहुत ही ताकतवर है, दो सैनिकों के बस में आने वाला नहीं, साथ में सेना नायक को भी भेजा जाए। मुखिया ने आदेश दिया, जाओ और सैनिक लेकर सेना नायक प्रस्थान करो और उसे बलपूर्वक लाओ और उसे अगले माह की सभा में हाजिर किया जाए। सभा समाप्त होती है। सभी जन खड़े हो गए और मुखिया सहित अदृश्य हो गए। सुबह के लगभग चार बज गए थे। गांव में मुर्गा बांग दे रहा था, साथ में मुल्लाह भी अजान दे रहा था। अजान की आवाज पास गांव से आ रही थी। प्रातःकाल होते हुए वे दोनों व्यक्ति देख रहे थे, जिसमें एक सत्तर वर्ष का भगत तथा दूसरा पैंतीस वर्षीय वैद्य था। भगत अविवाहित था, जिसने श्मशान में बैठकर भैरव, हनुमान, शिवशक्ति व काली माता की भूत प्रेत सिद्धि की थी। दूसरा युवक वैद्य होने के साथ साहसी भी था, जो यह जानने का इच्छुक था कि भूत सभा क्या होती है। भगत जी बोले, देख लिया बेटा तुमने, हम ऐसे ही भूतों के साथ लड़ते हैं और तुमने भी ठीक ही किया जो प्रेतों की सभा के बीच कुछ न बोलें और न घबराए। वैद्य, हाँ बाबा, आपने पहले ही समझा दिया था कि वहां जाकर न बोलना है और न ही घबराना है, बस दृश्य को देखते रहना है। फिर कहानी यही समाप्त होती है। यदि आपको कहानी पसंद आए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बताएं कि आपको किस विषय पर कहानी पसंद है। मैं उसी विषय पर कहानी आपको सुनाऊंगी।